हर काम सफल हो जाता है, हर काम सफल हो जाता है मेहनत करने से। भीड़ से भरी इस दुनिया में आपका नाम अव्वल हो जाता है। नमस्कार, डीडी बिहार के इस बेहद खास कार्यक्रम दिशाएं में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपकी होस्ट पिंकी। आज के हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम दिशाएं में हमारा विषय है जूलॉजिकल सर्वे में कैरियर, यानी कि आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो भी छात्र या छात्रा जूलॉजिकल सर्वे में अपना करियर बनाना चाहते हैं उन्हें किस तरह से इसकी तैयारी करनी चाहिए और तैयारी करते समय किन विशेष बातों का ख्याल रखना चाहिए। साथ ही आपको ये भी बता दें कि इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ बेहद ही खास मेहमान मौजूद हैं। हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर गोपाल शर्मा सर, जो zoological survey of India Bharat सरकार पटना में वैज्ञानिक ई एवं प्रभारी अधिकारी है। सर, डीडी बिहार के इस खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है।
नमस्ते।
और कार्यक्रम को आगे बढ़ाने से पहले और सवालों का सिलसिला शुरू करने से पहले हम अपने दर्शकों को ये बता देना चाहते हैं कि अगर आपके पास भी कोई सवाल है और आप उसका जवाब हमारे विशेषज्ञ से जानना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. एक बार फिर से दर्शकों को नंबर बता देते हैं, हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. और अब कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और सर सबसे पहले आपके पास आएंगे और सबसे पहला सवाल तो यही हो जाता है कि जूलॉजिकल सर्वे है क्या, क्योंकि बहुत सारे दर्शक ऐसे हैं जिन्हें नहीं पता कि जूलॉजिकल सर्वे आखिर है।
जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया एक वैज्ञानिकी संस्थान है जो कि पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय भारत सरकार के अधीन कार्य करता है।
जी। हम्म।
ये ऐसी संस्था है जो वैज्ञानिकों के लिए है और वैज्ञानिक खोजों के लिए है और इसमें सबसे पहले हम लोग अनुसंधान करते हैं, जंतुओं का अनुसंधान करते हैं, वैसे जंतुओं का जो वन्य जीव हैं उन पर अनुसंधान होता है, उनका नामकरण होता है और जंतु विविधता क्या है इसकी जानकारी हमारा संस्थान लेता है, करता है।
हम्म। हम्म। सर, अगला सवाल हमारा यही है कि इसकी स्थापना कब हुई और इसका मेन उद्देश्य क्या था?
भारतीय प्राणी सर्वेक्षण जिसे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया आप कह रहे हैं, इसकी स्थापना सबसे पहले 1916 में कोलकाता में अंग्रेज़ों के द्वारा की गई थी और कोलकाता अभी आज के समय में कोलकाता ऑफिस मुख्यालय के रूप में है और उनके अधीन, उस मुख्यालय के अधीन 16 क्षेत्रीय कार्यालय काम कर रहे हैं, जिसमें पटना का गंगेटिक प्लेन्स रीजनल सेंटर उनमें से एक है, जिसकी स्थापना 1965 में की गई थी पटना में।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
वही काम हम लोग कर रहे हैं जो केंद्रीय मुख्यालय कोलकाता करता है।
जी।
और इस क्षेत्रीय कार्यालय का जुरिडिक्शन बिहार एवं झारखंड के दो राज्य हैं, जहां हम लोग सर्वेक्षण का काम करते हैं, जंतुओं का विविधता का अध्ययन करते हैं, उसका डॉक्यूमेंटेशन करते हैं।
इसका मेन उद्देश्य सर यही।
जी, उसका मेन उद्देश्य यही है कि जंतुओं का सर्वे करना, उनका नाम नामकरण करना, उनकी विविधता का अध्ययन करना और वो जितने भी जीव जंतु हैं, जितने भी जंतु हैं, खास करके एनिमल की बात मैं कर रहा हूँ, हमारा डिपार्टमेंट एनिमल का काम देखता है और botanical survey of India plant का काम देखता है।
हम्म।
तो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया सिर्फ जंतुओं का काम देखता है और वन प्राणियों पर ही अध्ययन करता है, उसका डॉक्यूमेंटेशन तैयार करता है, टैक्सी टैक्सोनॉमिकल काम करता है जिसे हम वर्गीकरण कहते हैं, नामकरण करता है और कई सारे जगहों पर जा जा करके उसका अध्ययन करता है और डाटा एकत्र करता है और सरकार को भेजता है।
जी। सर, अगला सवाल हमारा ये है कि जो भी छात्र छात्राएं जूलॉजिकल सर्वे के क्षेत्र में जाना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो वो तैयारी किस तरीके से करें इसकी?
देखिए, ये विषय बड़ा संगीन है और इस पर ये कहना कि तैयारी कैसे, चूँकि ये वैज्ञानिकी संस्थान है तो इसमें मुख्य रूप से वैज्ञानिकों का अपॉइंटमेंट होता है और उनको सपोर्ट करने के लिए टेक्निकल स्टाफ और प्रशासनिक स्टाफ होते हैं, जिस जिसको हम एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कहते हैं।
हम्म। हम्म।
वैज्ञानिकों का जो सिलेबस होता है या उनकी जो तैयारी करनी होती है उसके लिए बीएससी और एमएससी लेवल के विद्यार्थी, छात्र छात्रा, पीएचडी जो करते हैं उनको इसमें अपॉर्चुनिटी मिलता है। एडमिनिस्ट्रेशन का जो विंग है उसके लिए किसी भी सब्जेक्ट का विद्यार्थी छात्र इसमें दे सकते हैं।
हम्म।
और टेक्निकल में कुछ तकनीकी ज्ञान का होना बहुत ज़रूरी है, जिसमें टैक्सीडर्मी का होना है या फोटोग्राफी का होना है या फील्ड का काम जिनको जानकारी होना चाहिए, सैंपल कैसे कलेक्ट करें, तो इन सभी चीज़ों की जानकारी जिनको रहेगा वो वो उस तरह से तैयारी कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। एक मतलब बेसिक से हम जानना चाहेंगे कि छात्र छात्राओं को इसकी तैयारी कब से शुरू कर देनी चाहिए। जैसे कि होता है कि आप अगर मेडिकल के क्षेत्र में जा रहे हैं, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में जा रहे हैं, तो टेंथ लेवल से या फिर ट्वेल्थ लेवल से आपको प्रिपरेशन करना होता है। अगर जूलॉजिकल सर्वे की बात करें, इस फील्ड में अगर कोई छात्र जाना चाहते हैं तो उसको तैयारी कब से शुरू करनी चाहिए, क्या लगता है आपको?
देखिए, तैयारी तो प्लस टू से ही शुरू कर देना चाहिए, खास करके जिनको जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में थोड़ी भी जानकारी है तो उनको प्लस टू से ही जानकारी रखना चाहिए कि हमको आगे का फील्ड क्या चुनना है।
हम्म। हम्म।
अब उनको जाना किस में है इन पर डिपेंड करता है कि वो उनकी रुचि किधर है।
हम्म।
वैज्ञानिक बनना चाहते हैं या टेक्निकल स्टाफ बनना चाहते हैं या प्रशासनिक स्टाफ बनना चाहते हैं, तो ये दो तीन कैटेगरीज हैं जो हमारे डिपार्टमेंट में हैं।
हम्म। हम्म।
सबसे पहले मैं वैज्ञानिकी विषयों पर जो आदमी काम करना है, जो वैज्ञानिक लोगों का अपॉइंटमेंट होता है, उस पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो विद्यार्थी एमएससी और पीएचडी जिसने किया हुआ है जंतु विज्ञान में, खास करके जूलॉजी जूलॉजी सब्जेक्ट से जो विद्यार्थी एमएससी और पीएचडी करेंगे उनको वैज्ञानिक पद के लिए ही उनका चुनाव होता है, पहला चीज़।
जी। जी। हम्म। जी।
दूसरा ये कि वैसे विद्यार्थी जिन्होंने राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपना शोध पत्र प्रकाशित किया हो और वो किसी एक विषय में उनकी महारत हासिल हो, किसी एक विषय का कहने का मतलब ये है किसी एक जंतु, कोई एक एनिमल पर उनकी महारत हासिल होनी चाहिए, तो उस उनका चुनाव जेडएसआई में हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी तरह से टेक्निकल स्टाफ जो हमारे यहाँ होते हैं, फोटोग्राफर होते हैं, टैक्सीडर्मिस्ट होते हैं।
जी।
टैक्सीडर्मी तो अब पढ़ाई होती नहीं है, लेकिन अगर कोई विद्यार्थी चाहता है कि हम टैक्सीडर्मी का अध्ययन करें तो वो टैक्सीडर्मी का अध्ययन करके टैक्सीडर्मिस्ट बन सकता है।
हम्म। हम्म।
उसी तरह से पुस्तकालय हमारे यहाँ लाइब्रेरी असिस्टेंट का पद है, उसी तरह से फील्ड असिस्टेंट का पद है, लेबोरेटरी असिस्टेंट का पद है। तो ये सब तकनीकी छात्रों के लिए है जो कि बीएससी और एमएससी में जो ज्ञान उनको मिलता है उसमें वो कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तीसरी जो है वो है प्रशासनिक, जो कि बीए, बीएससी और एमए, एमएससी के लड़के उसमें फार्म भर सकते हैं और उसके लिए उनका एडवर्टीजमेंट निकलता है समाचार पत्रों में, उनके माध्यम से वो उसमें फॉर्म भर के उसमें नौकरी प्राप्त कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। फिर से एक बार हम आएंगे और विषय का जिक्र करेंगे सर, और जानना चाहेंगे कि किन विषयों पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है अगर सब्जेक्ट की बात करें तो।
देखिए, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मतलब ही है कि जूलॉजी बैकग्राउंड आपको होना चाहिए।
हम्म। जी।
तो जब आपके पास खास करके साइंटिस्ट अगर बनना चाहते हैं हमारे डिपार्टमेंट में, तो आपको जूलॉजी में ही आपको एमएससी, पीएचडी करना होगा, डॉक्टरेट करनी होगी, आपको किसी एक एनिमल के ऊपर में आपको महारत हासिल करनी होगी, उसमें आपको ज़्यादा ज़्यादा आपको काम करना होगा।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़ ये है कि आपके जो लगन है, जो रुचि है, वो रिसर्च के तरफ होना चाहिए।
हम्म।
यो नहीं कि आपके पास डिग्री है तो आपका चुनाव हो जाएगा, नहीं, आपका एटीट्यूड होना चाहिए ऐसा कि आप जूलॉजी पढ़ करके जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में आना चाहते हैं तो आप मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से सबल हैं, स्वस्थ हैं, तभी आप इसमें आप बढ़िया से काम कर सकते हैं, अदरवाइज़ थोड़ा मुश्किल होगा।
हम्म। हम्म।
दूसरी चीज़ है कि प्रशासनिक पदाधिकारी या प्रशासनिक जो स्टाफ होते हैं वो सपोर्ट करने के लिए होते हैं, तो वो किसी भी सब्जेक्ट के हो सकते हैं, वो आर्ट्स के भी हो सकते हैं, साइंस के भी हो सकते हैं, कॉमर्स के भी हो सकते हैं।
हम्म।
उनका स्टाफ सिलेक्शन के थ्रू अलग-अलग समय पर उनका अपॉइंटमेंट होता है। और इसी तरह से तकनीकी स्टाफ भी हमारे यहाँ इसी माध्यम से आते हैं।
हम्म। अ, सवालों का सिलसिला तो जारी रहेगा सर। एक बार फिर से हम अपने दर्शकों को बता देना चाहते हैं कि अगर उनके पास भी कोई सवाल है और वो हमारे विशेषज्ञ से पूछना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. एक बार फिर से नंबर बता देते हैं, हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. Sir फिर से आपके पास आएंगे और सबसे बड़ी बात हो जाती है कि जब हम किसी भी क्षेत्र में पढ़ाई कर रहे होते हैं तो ये हमारे लिए जानना बेहद ज़रूरी हो जाता है कि उसका संस्थान कहाँ है, हम कहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं। ऐसे में हम ये जानना चाहेंगे कि जूलॉजिकल सर्वे के क्षेत्र में जो करियर बनाना चाहते हैं, जाना चाहते हैं, उनके लिए अगर अपने देश की बात करें, इंडिया की, तो कहाँ कहाँ पढ़ाई होती है?
देखिए, जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया एक ऐसी संस्थान है जिसके लिए अलग से पढ़ाई नहीं होती है। ये भारत सरकार की संस्थान है और ऑल इंडिया बेसिस पर इनका सिलेक्शन होता है, चुनाव होता है।
हम्म। हम्म।
भारत के किसी भी विश्वविद्यालय से एमए और एमएससी के लड़के इसमें आप जूलॉजी के खास करके जिन्होंने जूलॉजी में एमएससी किया है और जूलॉजी में पीएचडी किया है, वो वैज्ञानिक पद के लिए आवेदन दे सकते हैं।
हम्म। जूलॉजी से। हम्म। हम्म।
इसके लिए यूपीएससी एडवर्टीजमेंट निकालती है और फिर वो इंटरव्यू लेकर के मंत्रालय को, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय को लिस्ट भेजती है और हमारा मंत्रालय जो है हमारे निदेशक और हमारा मुख्यालय से सहयोग करके फिर उनका अपॉइंटमेंट पत्र जारी करता है, उनका जो है अपॉइंटमेंट होता है।
जी। जी सर, चर्चा कंटिन्यू रखेंगे। कोई कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, उनसे उनका सवाल जानने की कोशिश कर लेते हैं। हेलो। हेलो।
हाँ हेलो।
हाँ जी, आप अपना नाम बताइए।
अशोक कुमार।
जी, आप अपना सवाल पूछिए।
के प्राइवेट यूनिवर्सिटी से बीटेक की डिग्री पे प्लेसमेंट में।
सर, हम आपका सवाल नहीं समझ पाए, एक बार फिर से रिपीट कीजिए।
बीटेक की डिग्री प्राइवेट यूनिवर्सिटी से करने के बाद सरकारी नौकरी में चांस मिल सकता है?
नहीं, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से आप पढ़ाई करें वो तो ठीक है, लेकिन टेक्निकल किस विंग में आपका है? टेक्निकल अगर हमारे क्षेत्र में है, अगर टेक्नोलॉजिकल हमारा जूलॉजी के क्षेत्र में है, तब आप टेक्निकल विंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इंजीनियरिंग के क्षेत्र में हैं तो हमारे कार्यालय में या हमारे डिपार्टमेंट में उस तरह का कोई पद नहीं निकलता है अशोक जी। लेकिन अगर आप जूलॉजी के क्षेत्र में टेक्निकल ज्ञान आपका अर्जित आपने किया है तो निश्चित रूप से जब कोई वैकेंसी निकलेगी तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं।
जी सर, एक बार फिर से आपके पास आना चाहेंगे और जानना चाहेंगे कोर्स के बारे में। क्या इसमें कुछ स्पेशल कोर्स भी करना होता है क्या, जिसको जूलॉजिकल सर्वे में जाना हो या फिर करियर बनाना हो तो?
देखिए, इसमें बेसिकली कोई कोर्स है नहीं।
हम्म।
आप सिंपल एमएससी करिए जूलॉजी में, पीएचडी करिए जूलॉजी में और अच्छे पेपर नेशनल इंटरनेशनल जर्नल में अच्छे फैक्टर में आपके अगर पेपर पब्लिश होते हैं तो आपको इंटरव्यू में रिक्रूटमेंट के लिए आपको बुलाया जाएगा।
हम्म। जी। हम्म।
पहला तो ये चीज़ है।
जी।
दूसरा ये है कि जो भी हमारे देश में जितने भी कार्यालय हैं, क्षेत्रीय कार्यालय, जो मुख्यालय कोलकाता के अंदर में 16 क्षेत्रीय कार्यालय हैं, मैंने पहले ही कहा कि Patna is one of them, Patna उसमें से एक है।
जी। एक है। हम्म।
पटना के केंद्र में आ, मैं प्राय जूलॉजी के छात्र ही नहीं, जितने भी विंग के छात्र हैं उनको आ, वो हमारे यहाँ जो म्यूज़ियम है या हमारे यहाँ जो भी वैज्ञानिक हैं उनसे हम हमेशा इंटरेक्शन का कार्यक्रम चलाते रहते हैं।
हम्म।
इससे ये फ़ायदा होता है उन विद्यार्थियों को कि जिनको थोड़ी भी अभिरुचि है, जिनको थोड़ा भी इंटरेस्ट है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में जॉब के लिए, तो वो बड़ा इंटरेस्ट के साथ हमारे कार्यालय में आते हैं, हमारे म्यूज़ियम में आते हैं, हमारे लाइब्रेरी में आते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे पास बहुत ही रिच म्यूज़ियम है, वहाँ आकर के हमारे वैज्ञानिकों के साथ हमारे साथ इंटरेक्शन करते हैं और जानकारी लेना चाहते हैं।
हम्म।
तो उनसे एक उनको प्री ट्रेनिंग मिल जाता है कि किन किन तरह के चीज़ों की बात हम करेंगे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में कैरियर बनाने के लिए या उसमें जाने के लिए।
हम्म।
इसी तरह से हम लोग ग्रीन स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज करते हैं, जो भारत सरकार के द्वारा आयोजित और प्रायोजित होता है। ग्रीन स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम में जो भी थ्रेटेंड एनिमल है, खास करके गंगा के डॉल्फिन पर हम हर एक वर्ष विद्यार्थियों को ट्रेनिंग देते हैं कि गंगा के डॉल्फिन को कंजर्वेशन करने के लिए, उसको कंजर्व करने के लिए क्या क्या कार्य करना चाहिए, उसको बचाने के लिए हमें क्या क्या उपाय करने चाहिए। तो इस तरह से हम लोग इंटरेक्शन प्रोग्राम करते रहते हैं।
ये ट्रेनिंग सर कितने दिनों की होती है?
ये पंद्रह दिनों का इन हाउस ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है, रेसिडेंशियल ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है। लेकिन ये कोरोना के चलते इधर व्यवधान पैदा हुआ है, लेकिन 2018 में हमने किया था इस तरह के कार्यक्रम और फिर ऐसा लग रहा है कि हम आगे आने वाले समयों में इस तरह का कार्यक्रम करेंगे। इसमें ऑल इंडिया बेसिस पर हम बच्चों का सिलेक्शन करते हैं जिनको इंटरेस्ट रहता है कि हम किसी भी वाइल्ड एनिमल जो कि थ्रेटेंड एनिमल है, जिन पर खतरा है, वैसे बहुत सारे एनिमल हैं, तो उनके लिए हमको आगे बढ़ कर के किस तरह से काम करें उनको बचाने के लिए, उनके संरक्षण के लिए, तो इस तरह की ट्रेनिंग हम लोग देते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारा मुख्यालय भी इस तरह से बहुत सारे ट्रेनिंग देते हैं, बहुत सारे पक्षियों को पहचानने के लिए ट्रेनिंग देते हैं।
हम्म। जी।
तो जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स होते हैं वो हमारे कार्यालय आते हैं, हमारे वैज्ञानिकों से मिलते हैं और उनके साथ ट्रेनिंग लेकर के वो अपने ज्ञान वर्धन करते हैं और उनको फिर इंटरेस्ट जग जाता है कि हमें जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में आने के लिए हमको और क्या-क्या चीज़ करना होगा, क्या-क्या पढ़ना होगा।
हम्म। हम्म। सर, जूलॉजिकल सर्वे की बात करें तो हम ये भी जानना चाहेंगे कि प्रवेश परीक्षा की क्या प्रक्रिया होती है इसमें, कब कब इसमें प्रवेश परीक्षा छात्र छात्राओं को देना पड़ता है?
देखिए, इसमें प्रवेश परीक्षाएं आज सच नहीं होती हैं, जिस तरह से यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में होती हैं उस तरह से नहीं होती हैं।
हम्म।
हमारा डिपार्टमेंट जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है वो वैकेंसी सरकार को भेजती है, पर्यावरण मंत्रालय को, और पर्यावरण मंत्रालय डिसाइड करती है कि किन किन कैटेगरी में हमें कितने पद को लेना है।
जी। हम्म।
तो उसी हिसाब से अगर गजटेड रैंक के जो पद होते हैं उसके लिए यूपीएससी को इन्फॉर्मेशन दिया जाता है और यूपीएससी फिर समाचार पत्रों में, खास करके एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ जिसे रोजगार समाचार पत्र बोलते हैं, उसमें एडवर्टीजमेंट निकलता है और भारत के लगभग तमाम राष्ट्रीय पत्र पत्रिकाओं में निकलता है, न्यूज़पेपर में निकलता है कि इस तरह की वैकेंसी है, इतने पदों के लिए वैकेंसी है और उसकी वांछित योग्यताएं क्या-क्या हैं उसमें स्पष्ट लिखा होता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म।
उतना ही नहीं, उसमें यह भी लिखा होता है कि क्या-क्या सवाल पूछे जाएंगे, किन-किन विषयों में सवाल पूछे जाएंगे, स्पष्ट उल्लेख रहता है।
जी। हम्म।
तो इस तरह से समय समय पर हमारा डिपार्टमेंट वैकेंसी देता है।
तो सर सिलेक्शन किस तरीके से होता है?
सिलेक्शन दो तरह से होता है। एक तो गजटेड रैंक में जो वैज्ञानिकों का जो सिलेक्शन होता है उसमें डायरेक्ट इंटरव्यू होता है।
हम्म। हम्म।
उसमें दो तीन चीज़ें देखी जाती है कि आपका रिसर्च का एटीट्यूड क्या है, आप किस स्टैंडर्ड के रिसर्च पेपर पब्लिश किए हैं, किस स्टैंडर्ड के आपने थीसिस लिखी है, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद आपने डिग्री क्या क्या, इंटरमीडिएट में आपका कितना मार्क्स आया है, बीएससी में कितना है, एमएससी में कितना है, पीएचडी में आपने किस तरह के एनिमल पर काम किया है, इन सारी चीज़ों के साथ साथ एटीट्यूड ऑफ your research, आप रिसर्च कर रहे हैं तो आपका एटीट्यूड क्या है, आप सिर्फ डिग्री तो नहीं ले लिया है, तो आपके जो रिसर्च पेपर्स हैं वो बता देते हैं, जो इंटरव्यू लेने वाले होते हैं उनको ये पता चल जाता है कि ये सही में इस डिपार्टमेंट में आएगा तो अपने आप को जस्टिफाई करेगा।
हम्म। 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 जी। सर इंटरव्यू पे आगे हम डीपली चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि पहले की तुलना में अब छात्र छात्राओं के लिए जूलॉजिकल में करियर बनाना कितना आसान है या फिर मुश्किल होता जा रहा है?
देखिए, पहले से तो निश्चित रूप से अब आसान हुआ है, क्योंकि अब जो पढ़ाई का जो पैटर्न बदला है वो पहले की अपेक्षा अलग हुआ है।
हम्म।
एक तो कि अभी विश्वविद्यालयों में और कॉलेजेस में जो पढ़ाई का स्टैंडर्ड है वो काफ़ी पहले से उत्तम हुआ है, बढ़िया हुआ है, अच्छे टीचर आए हैं।
हम्म।
इंटरनेट पर बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी जिसे खोजने पर न पुस्तकालय में मिलेगा न कहीं किताब में मिलेगा। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको रेडीमेड अवेलेबल है इंटरनेट पर। आप चाहें तो सब्जेक्ट को चुनाव कर कर के आप इंटरनेट से उसकी सुविधा ले सकते हैं। इसलिए पहले की अपेक्षा मैं ये कहूँगा कि निश्चित रूप से अब थोड़ा आसान हुआ है, क्योंकि सब्जेक्ट वाइज अगर आप चाहेंगे कि किसी चीज़ का ज़्यादा से ज़्यादा अध्ययन करें तो वो मटेरियल आपको उपलब्ध है।
हम्म। हम्म।
और हम लोग भी यथासंभव जो भी हमसे कंसल्ट करते हैं तो हम चाहते हैं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा हम इनपुट दे सकें, उनको बता सकें।
हम्म। सर एक सवाल और मेरे माइंड में आ रहा है और हम पूछना चाहेंगे आपसे, इस सेक्टर की अगर बात करें तो इसमें ज़्यादा रुचि किसकी देखने को मिल रही है, लड़कों की या फिर लड़कियों की?
देखिए, बेसिकली ये जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है इसमें फील्ड वर्क होता है।
हम्म।
तो अभी के समय में मैं देख रहा हूँ कि लगभग 50-50% दोनों आ रहे हैं, बच्चे आ रहे हैं, लड़कियाँ भी आ रही हैं, लड़के भी आ रहे हैं।
दोनों।
चूँकि लड़कियों को फील्ड में जाना, जंगलों में जाना, नदियों में जाना, पहाड़ों पर जाना थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, लेकिन ऐसा नहीं है।
हम्म।
ये खास करके हमारे राज्य में इस तरह की बात सोची जाती है, लेकिन अन्य राज्यों में मैंने देखा है कि कई सारी लड़कियाँ लड़कों से ज़्यादा आगे बढ़ चढ़ करके हमारे डिपार्टमेंट में अच्छा काम किया है और उन्होंने कई ऐसे इंटरनेशनल और नेशनल शोध किया है जिनका नाम बहुत अच्छे समाचार पत्रों में भी आया है, उनकी पेपर की बड़ी प्रशंसा हुई है।
हम्म।
इसलिए लड़के और लड़कियों में कोई ऐसा भेदभाव होता नहीं है, लेकिन अंदर में अगर जिल है तो कोई भी व्यक्ति बढ़िया कर सकता है हमारे डिपार्टमेंट में आकर के।
हम्म। हम्म।
इसलिए अभी तो फिफ्टी फिफ्टी मैं देख रहा हूँ कि हमारे यहाँ लोग आ रहे हैं डिपार्टमेंट में ज्वाइन करने के लिए।
हम्म। सर चर्चा कंटिन्यू रखेंगे। एक बार फिर से हम अपने दर्शकों को बता देना चाहते हैं कि अगर आपके पास भी कोई सवाल है और आप उसका जवाब हमारे विशेषज्ञ से जानना चाहते हैं तो हमें हमारे नंबर पर कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. एक बार फिर से नंबर बता देते हैं, हमारा नंबर है one eight double zero three four five six one seven one. Sir एक बार फिर से आपके पास आएंगे। जैसा कि हम लोगों ने रुचि का बात किया, कितना ज़रूरी है जो छात्र इस सेक्टर में आ रहे हैं उनकी रुझान हो इसके प्रति?
देखिए, रुझान पैदा करने के लिए ही हमारा डिपार्टमेंट समय समय पर ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करता है, ओरिएंटेशन के जैसा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करता है। जैसे मान लीजिए कि पटना के संदर्भ में अगर हम बात करें, बिहार और झारखंड जुरिडिक्शन है हमारा, तो पटना में विभिन्न विश्वविद्यालयों से और कॉलेजेस से बच्चे आते हैं हमारे यहाँ डिसर्टेशन करने के लिए।
जी।
डिसर्टेशन में हम लोग क्या बताते हैं, अमुक किसी एक टॉपिक पर उनको हम टॉपिक बता देते हैं, जैसे गंगा के किनारे कितने तरह के पक्षी हैं, तो वो बच्चों को हम बता देते हैं कि पक्षी का कैसे आप गणना करेंगे, पक्षी को आप कैसे पहचानेंगे, पक्षी की संख्या कितनी है, इसको कैसे आप करेंगे।
हम्म।
और उनके साथ मैं गंगा में जाता भी हूँ, उनको कैमरा से कैसे उनके फ़ोटो लिया जाए, किस एंगल से फ़ोटो लिया जाए।
हम्म।
तो इस तरह से जब बच्चों के साथ और स्टूडेंट के साथ जब हम इंटरेक्शन करते हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा, हाँ, रुचि बढ़ने लगता है।
तो उनका इंटरेस्ट बढ़ने लगता है। हम्म।
उसी तरह से गंगा के डॉल्फिन के बारे में जब उनको बताता हूँ तो गंगा के डॉल्फिन के साथ साथ गंगा के आसपास जितने भी तरह के जीव जंतु हैं उसके बारे में भी बच्चे ऑटोमेटिकली जानना चाहते हैं कि सर ये क्या है, ये क्या है, तो उसके बारे में भी हम विस्तृत जानकारी देते हैं। और गंगा के डॉल्फिन के साथ साथ जितने तरह के उनके साथ एसोसिएटेड फौना है, बर्ड्स हैं या माइक्रो ऑर्गेनिज्म हैं, पानी के अंदर में बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं, टेरेस्ट्रियल लैंड में जो पानी और टेरेस ज़मीन के बीच में बहुत सारे ऐसे एनिमल हैं, तो उनके बारे में भी मैं बच्चों में जिज्ञासा पैदा कराता हूँ कि ये इस तरह का एनिमल है और इसका ये रोल है इस इकोसिस्टम में। फिर सर्वे मेथोडोलॉजी, डॉल्फिन का आप सर्वे कैसे करेंगे, डॉल्फिन का सर्वे करने के क्रम में और किन किन बातों को ध्यान रखना। तो इस तरह से रुचि बच्चों में डेवलप हम कर रहे हैं और जब हम रुचि डेवलप कर रहे हैं तो बच्चे भी काफ़ी इंटरेस्ट लेकर के हमसे बहुत तरह की चीज़ों का इंटरेक्शन करते हैं, बहुत तरह के सवाल पूछते हैं और वो पूछते हैं कि सर अगर हमको इसमें आना होगा तो हम कैसे आ सकते हैं। तो उनको मैं बताता हूँ कि आपको इस तरह की तैयारी करनी होगी, तब आप इस डिपार्टमेंट में आप आ सकते हैं।
इसमें कौन-कौन से बच्चे शामिल होते हैं, टेंथ लेवल या फिर ट्वेल्थ लेवल या फिर?
इसमें इसमें देखिए दो तीन तरह के हम बच्चों को लेते हैं। एक तो बच्चों को लेते हैं कि साइंस के प्रति बच्चों की रुचि कैसे बढ़े, तो उसमें खास करके किलकारी के बच्चों को हम बुलाते हैं, जो कि अलग-अलग जगहों से बच्चे आते हैं और ख़ास करके वैसे डाउन ट्रोडेन बच्चे आते हैं जिनके पास बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन में जाने का मौका नहीं मिलता है, उनके पास पैसे नहीं हैं, उनके पास हाँ, लेकिन वो हमारे पास जब आते हैं तो बड़ा बढ़ चढ़ करके बड़े अच्छे-अच्छे प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं, पेंटिंग करते हैं, डिबेट करते हैं और एनिमल पर ही हम चर्चा करते हैं।
जी। जी। लेकिन अंदर जज्बा है सीखने की। हम्म।
उसके बाद विश्वविद्यालय के छात्र छात्राएँ आते हैं, जो हमारे पास एक बड़ा म्यूज़ियम है, उसमें हज़ारों तरह के एनिमल्स हैं, हज़ारों प्रजातियां हैं वहाँ। उन प्रजातियों के बारे में मैं बच्चों को बना बताता हूँ, कॉलेज के विद्यार्थियों को। मास्टर्स जो कर रहे हैं, खास करके जूलॉजी के स्टूडेंट्स आते हैं, बिहार के विभिन्न विश्वविद्यालयों से आते हैं, उनको मैं अभी छपरा यूनिवर्सिटी से फिर मंडे को लोग आ रहे हैं, तो उनको मैं बताता हूँ कि आप रुझान
जी। सर, उन लोगों को पता कैसे चलता है कि कब ट्रेनिंग होने वाली है?
नहीं, ट्रेनिंग एज सच वो, वो उसके लिए तो हम प्रचार प्रसार करते हैं, विश्वविद्यालय में देते हैं, लेकिन ऐसे भी विश्वविद्यालयों से जूलॉजी के छात्र एक टीम बना करके हमारे पास आते हैं बीच बीच में, और वो कभी भी हेड ऑफ डिपार्टमेंट से, वाइस चांसलर से, प्रो वाइस चांसलर से चिट्ठी लिखवा करके हमारे यहाँ आते हैं।
जी। हम्म, बीच बीच में। जी। हम्म। हम्म।
क्योंकि भारत सरकार के संस्थान है इसलिए ओपन फॉर ऑल है, इसमें किसी तरह का कोई एंट्री फ़ी नहीं लगता है, फ्री ऑफ कॉस्ट आता है।
जी।
लेकिन थोड़ी सी प्रक्रिया अप्लाई करनी होती है कि आपको एक पहले चिट्ठी लिखनी होगी, समय निर्धारित करना होगा कि हम इतना दिन, इतना इतना तारीख को इतना बजे से हम आपके यहाँ आना चाहते हैं, फिर हम उसे परमिशन देते हैं और फिर उनके साथ हम पूरे म्यूजियम में घूम घूम करके बच्चों को बताते हैं, विद्यार्थियों को बताते हैं। तब उनमें ऑटोमेटिकली रुझान पैदा होता है इसके प्रति कि हमको भी इस संस्थान में आना चाहिए।
जी।
तो ये क्रम चलता रहा है और चलता रहेगा।
जी। सर, थोड़ा सा डीपली जानना चाहेंगे कि जूलॉजिकल सर्वे के अंतर्गत क्या-क्या करना होता है, काम क्या-क्या करने होते हैं?
देखिए, आप मैंने पहले ही कहा कि जितने भी प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, जैसे मान लीजिए जंगल और नदी है, पहाड़ है, या जो पर प्लेन प्लेन्स हैं जिसे आप समभूमि कहते हैं, खास करके उत्तरी बिहार और दक्षिणी बिहार, गंगा के दोनों तरफ उत्तरी बिहार और दक्षिणी बिहार के नाम से जानते हैं।
हम्म। जी। हम्म। जी।
वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के पास में तेराई ग्रासलैंड है, फिर बिहार में कई वेटलैंड्स हैं, कई जंगल हैं, झारखंड में पूरा जंगल है।
हम्म।
इन सभी जगहों पर हम वन्य जीवों का अध्ययन करने के लिए जाते हैं, एक टीम जाती है।
सर, जैसे आपकी नदी का जिक्र किया आपने, तो जब आप लोग नदी के पास जाते हैं तो किस तरीके से सर्वे होता है?
जी। देखिए, नदी में दो तरह से सर्वे करते हैं। एक तो हम लोग सर्वे करते हैं वैसे एनिमल का जो आँखों से दिखाई पड़ता है, बायनोकुलर से देख लिए, आँख से देख करके उसका हम लोग जो एनिमल ऐसे है जिसको हम डाटा कलेक्ट कर सकते हैं तो सिर्फ डाटा कलेक्ट किए।
जी।
कुछ ऐसे एनिमल है जिसको हम सीधे कलेक्ट कर करके उसको हम प्रिजर्व कर लेते हैं फॉर्मल्डिहाइड में या अल्कोहल में, और उसको फिर लेबोरेटरी में ला करके उसको हम देखते हैं कि कितने कितने तरह की इसमें विविधता है।
सब कुछ। हम्म।
एक मान लीजिए कि घोंघा या सितुआ जिसे हम मोलस्का ग्रुप कहते हैं, तो उसमें कितने तरह की प्रजाति मिल रही है गंगा में, तो वो ला करके हम लेबोरेटरी में अलग अलग सॉर्टिंग करते हैं।
हम्म, जी। जी।
अलग अलग सॉर्टिंग करने के बाद अलग अलग प्रजातियों का हम अलग से फिर हम सेपरेट करते हैं, उसको आइसोलेट करते हैं और उसको फिर अलग अलग बोतल में हम उसको प्रिजर्व करते हैं। एक तो ये नदी के पास में जा कर के मान लीजिए डॉल्फिन हुआ या पक्षी हुआ या घड़ियाल हुआ या एम्फीबियंस बहुत सारे ऐसे हैं जो मेढक हैं जो पानी में भी रहते हैं और ज़मीन पर भी रहते हैं, तो उनका या तो हम कैमरा से फ़ोटो खींच करके अध्ययन करते हैं या फिर हम उसे फिजिकली कलेक्ट करते हैं।
जी। हम्म। जी। जी। हम्म।
कलेक्ट करने के पहले इस बात का ध्यान रखा जाता है कि वो शेड्यूल एनिमल तो नहीं है। शेड्यूल एनिमल का मतलब है कि उस पर प्रतिबंध तो नहीं है पकड़ने के लिए। तो इन सभी चीज़ों को भी हम बहुत ही ध्यानपूर्वक देखते हैं और वैसा काम नहीं करते हैं जो शेड्यूल एनिमल है उसे हम कलेक्ट नहीं करते हैं, उसे हम उसी जगह पर अध्ययन करते हैं, उसकी फ़ोटोग्राफी करते हैं, मैक्सिमम टाइम हम उसमें देते हैं।
हम्म।
उसके बाद पक्षियों का, पक्षी नदी में भी है, पानी में भी है, नदी के किनारे भी है और ज़मीन पर भी है।
हम्म। हम्म।
तो ये दो तीन जगह पर इनका हैबिटेट है और दो तीन जगह पर अलग अलग प्रजातियों के पक्षी मिलते हैं। उनकी हम पहले तो स्टडी करते हैं बाइनोकुलर से, फिर कैमरा से फोटोग्राफ करते हैं और वहीं पर फिर हम नोट डाउन करते हैं कि कौन कौन प्रजाति की पक्षी यहाँ मिल रही हैं, पानी में कौन है, पानी के लाइन पर कौन है, वाटर लाइन पर कौन है, बालू पर जो सैंड वार है उस पर कौन है, और फिर आगे जो खेती हो रही है या आगे जो ज़मीन है उसमें कौन कौन पक्षी हैं।
हम्म।
तो जी जी उनकी किस उसमें हम लोग और भी कई तरह की चीज़ देखते हैं, ये इनका खाना क्या है, थ्रेट क्या है, इन पर खतरा क्या क्या है, तो वो सब भी हम लोग अपने सर्वे में रिपोर्ट में लिखते हैं और फिर बाद में आकर के लेबोरेटरी में उसका हम एनालिसिस करते हैं, कितना मिला, जैव विविध इनकी विविधता कितनी थी, पक्षियों की विविधता कितनी थी, कितनी थी, संख्या कितनी थी।
और उनकी क्या विशेष बातें हैं? जी। हम्म। हम्म। हम्म।
मान लीजिए कि दस प्रजाति मिला तो उसकी संख्या कितनी थी, दस प्रजाति में सौ थे, दो सौ थे, तो फिर हम लोग उसका गणना करते हैं और उसका हम फिर रिपोर्ट बनाते हैं, रिपोर्ट बना के फिर डिपार्टमेंट को जी।
हम्म। सर, आपने पहाड़ का भी जिक्र किया, पहाड़ों पे जाके किस तरीके से सर्वे करते हैं?
पहाड़ पर भी हम वही काम करते हैं जो हम नदियों में करते हैं। पहाड़ पर आ, सीधे हम चढ़ते नहीं हैं, लेकिन कहीं कहीं पर रुक करके वहाँ के जो स्थानीय जंतु हैं, खास करके एनिमल, उसका हम लोग अध्ययन करते हैं, उसकी तस्वीर हम लोग खींचते हैं।
हम्म।
खास करके उसमें एम्फीबियंस होते हैं, टेरेस रेप्टाइल्स होते हैं जिसमें सांप भी होते हैं, बहुत सारे स्किंक होते हैं, तो उन लोगों को हम लोग देखते हैं और उसको हम फोटोग्राफी करते हैं।
हम्म।
खास करके पहाड़ों में बहुत सारे ऐसे पक्षी हैं जो ज़मीन पर नहीं मिलेंगे लेकिन पहाड़ों में मिलते हैं।
जी।
बहुत सारे ऐसे स्तनधारी जीव हैं जो ज़मीन पर नहीं मिलेंगे, पहाड़ों में मिलेंगे, तो उनका हम फिर फोटोग्राफी करते हैं, बायनोकुलर से देखते हैं और तब हम उसको हम अपने डिपार्टमेंट को रिपोर्ट करते हैं।
जी। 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 सर, ये भी जानना चाहेंगे कि जूलॉजिकल के क्षेत्र में कौन-कौन से पोस्ट होते हैं?
देखिए, इसमें मैंने पहले ही बताया कि तीन तरह के पोस्ट हैं। एक तो वैज्ञानिकी पद है, जो साइंटिफिक, जो हम साइंटिस्ट हैं जैसे हम लोग हैं।
हम्म।
दूसरे हैं टेक्निकल स्टाफ। टेक्निकल स्टाफ में है कि टैक्सीडर्मी।
हम्म।
अब मान लीजिए को, कोई पक्षी मिल गया और पक्षी को हमको एज सच पक्षी दिखाई पड़ना चाहिए, तो उसके अंदर के जितने भी मटेरियल होते हैं उनको निकाल करके और फिर उसका हम लोग लोहे के छड़ से उसका एक फ्रेम बना करके और उसमें फिर हम लोग स्टफिंग करते हैं और वो पक्षी जैसा ही वहाँ दिखाई पड़े, इसके लिए कहीं पढ़ाई नहीं होती है।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन जो इंटरेस्टेड लड़के हैं, कई सारे जगहों पर इनकी ट्रेनिंग दी जाती है, वो जा कर के ट्रेनिंग लेकर के हमारे डिपार्टमेंट में आ सकते हैं।
जी।
दूसरा है फील्ड असिस्टेंट। फील्ड में क्या-क्या काम करना है, सैंपल कैसे कलेक्ट करना है, उसको प्रिजर्व कैसे करना है।
जी।
बहुत सारे ऐसे जंतु हैं जिनको हम कलेक्ट कर लिया, लेकिन उसको सॉर्टिंग स्पॉट पर ही करना होता है, हम लेबोरेटरी में ला के नहीं कर सकते।
जी।
स्पॉट पर हमको सॉर्टिंग कैसे करना है, तो उसके लिए सॉर्टर है, इंसेक्ट सेटर है, इंसेक्ट को कैसे हम सेट करेंगे, बाहर से जो हमारे इंसेक्ट आते हैं।
जी। सर, समय बहुत कम बच गया है और इसलिए हम चाहेंगे कि जाते-जाते आप उन छात्र छात्राओं को कुछ एडवाइस दे दें जो जूलॉजिकल सर्वे के क्षेत्र में आना चाहते हैं, अपना करियर बनाना चाहते हैं।
देखिए, हम तो यही कहेंगे कि आप अगर जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में आना चाहते हैं तो जूलॉजी पढ़िए, प्लस टू से ही आप ध्यान लगाइए और इस बात का ध्यान छोड़ दीजिए कि आपके पास भाषा का प्रतिबंध है, आप अंग्रेजी नहीं जानते हैं, आप उर्दू नहीं जानते हैं, आप तमिल नहीं जानते हैं।
हम्म। जी।
आप में जिजीविषा होनी चाहिए, आप में जज्बा होनी चाहिए। आप एमएससी करिए, पीएचडी करिए और अच्छे से अच्छे पद पर आप योगदान दीजिए। पटना में जो कार्यालय है, अगर आपको कोई असुविधा है, किसी तरह का कोई संकोच है, तो हमारे कार्यालय में आकर के आप मिलिए और जहाँ तक संभव हो सकेगा हम आपकी मदद करेंगे।
जी। सर, हाँ। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आप आए और तमाम जानकारी दी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम दिशाएं में आज के लिए इतना ही। आप हम अगली प्रस्तुति में आपसे फिर मिलेंगे किसी अन्य विषय को लेकर और किसी अन्य विशेषज्ञ के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए डीडी बिहार के साथ और हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।